मप्र शिक्षक अध्यापकों के लिए लोक शिक्षण संचालनालय का महत्वपूर्ण आदेश, इनके होंगे प्रशासकीय तबादले। मप्र शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर डीपीआई का नया आदेश, अतिशेष शिक्षकों की ट्रांसफर प्रक्रिया जारी। लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश, गौतम नगर, भोपाल, क्रमांक स्था तीन दो हजार बाईस बटा दो हजार दो सौ तीन। प्रति भोपाल, दिनांक 28 नवंबर 2022। एक समस्त संभागीय संयुक्त संचालक लोक शिक्षण मध्य प्रदेश। दो समस्त जिला शिक्षा अधिकारी मध्य प्रदेश विषय स्थानांतरण नीति 2022 के तहत अतिशेष शिक्षकों का चिन्हांकन एवं प्रशासकीय स्थानांतरण के संबंध में। शून्य शून्य विषयांतर्गत नवीन स्थानांतरण नीति 2022 के पालन में विभागीय परिपत्र दिनांक उन्नीस शून्य नौ दो शून्य दो दो द्वारा स्थानांतरण प्रक्रिया के संबंध में जारी की गई समय सारिणी के अनुक्रम में स्थानांतरण प्रक्रिया पूर्ण की गई है। उक्त स्थानांतरण प्रक्रिया में तैंतालीस हजार एक सौ अठारह ऑनलाइन आवेदन के विरुद्ध कुल पच्चीस हजार नौ सौ पाँच स्थानांतरण किए गए हैं। दो उपरोक्त अनुसार स्थानांतरण प्रक्रिया से शिक्षक विहीन शालाओं एवं एक शिक्षकीय शालाओं की संख्या में क्रमशः एक सौ तेईस एवं ग्यारह सौ चौवन की कमी आई है। यद्यपि वर्तमान में दो हजार तीन सौ सत्तावन शिक्षक विहीन एवं आठ हजार तीन सौ सात एक शिक्षकीय शालाएं विद्यमान है। ऐसी स्थिति में शिक्षण व्यवस्था के सुचारू संचालन हेतु निम्नानुसार निर्देश दिए जाते हैं। इक्कीस ऐसी समस्त शालाएं जहां शिक्षकों की अत्यधिक कमी है अथवा स्थानांतरण के द्वारा रिक्त हुई है, ऐसे सभी स्थानों पर प्राथमिकता के आधार पर अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति की जाए ताकि शिक्षण व्यवस्था प्रभावित न हो। दो दशमलव दो ऐसी समस्त शालाएं जहां हाल ही में स्थानांतरण के माध्यम से पदस्थापना की गई है, उन स्थानों पर यदि पूर्व से अतिथि शिक्षक कार्यरत रहे हैं तो उन्हें तत्काल कार्यमुक्त किया जाए। अधीनस्थ शून्य नामांकन वाली समस्त शालाओं का सेटअप ब्लॉक किया जाए ताकि ऐसी शालाओं में स्वैच्छिक अथवा प्रशासकीय स्थानांतरण के माध्यम से पदस्थापना न तेईस हो सके। शून्य नामांकन वाली शालाओं में पदस्थ शिक्षकों को निकटतम शिक्षक विहीन अथवा एक शिक्षकीय शालाओं में पदस्थ करने संबंधी कार्यवाही स्थानांतरण नीति की कंडिका तीन दशमलव तीन में अंकित अनुसार की जाए। इस संबंध में आवश्यक प्रस्ताव दिनांक शून्य पाँच बारह दशमलव दो शून्य दो दो तक संचालनालय के ईमेल आईडी एस्ट योजक चिन्ह तीन Deepak at M P dot gov dot I N पर हस्ताक्षरित हॉट कॉपी एवं एक्सेल शीट में प्रेषित करें। दो दशमलव पाँच शिक्षक विहीन ऐसी शालाएं जिनमें नामांकन बीस अथवा उससे कम है, को उसी ग्राम वसाइट पर अथवा एक किलोमीटर के दायरे में संचालित अन्य प्राथमिक माध्यमिक शाला के साथ अन्य आदेश तक संचालित किया जाएगा। अट्ठाईस एक शिक्षकीय अधिक नामांकन वाली प्राथमिक माध्यमिक शालाओं के संबंध में प्रथमतः यह परीक्षण किया जाए कि क्या उसी ग्राम बसाहट पर अन्य प्राथमिक माध्यमिक शाला संचालित है। यदि ऐसी स्थिति है तो इन शालाओं को संत्रात तक के लिए संयुक्त रूप से संचालित किया जाए।
जिन शिक्षक विहीन एक शिक्षकीय अत्यधिक न्यून शिक्षकों वाली शालाओं में उपर्युक्त कंडिका दो दशमलव पाँच एवं दो दशमलव छह अनुसार कार्यवाही संभव न हो तो ऐसी स्थिति में उक्त शालाओं में संकुल अंतर्गत अन्य शालाओं से जहां पर्याप्त अथवा अधिक संख्या में शिक्षक पदस्थ है कि शैक्षणिक व्यवस्था स्थानांतरण नीति की कंडिका तीन दशमलव चार पाँच तहत की जाए। इसी प्रकार एक ही ग्राम में न्यून शिक्षकों वाली माध्यमिक शाला एवं हाईस्कूल हाई सत्ताईस सेकेंडरी शालाएं संचालित है तथा उक्त शालाओं में शिक्षकों की कमी है तो ऐसी माध्यमिक शालाएं तथा हाई स्कूल हायर सेकेंडरी शालाओं को संत्रात तक के लिए संयुक्त रूप से संचालित किए जाए अथवा उपर्युक्त अनुसार स्थानांतरण नीति की कचिका तीन दशमलव चार पाँच के तहत शैक्षणिक व्यवस्था की जाए। अभय वर्मा, आयुक्त, लोक शिक्षण मप्र। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे आल पर सेट कर दे। धन्यवाद।